Hello friends, welcome back to my channel TheVegHouse. आज हम बनाएंगे bundi ka raita, जो बहुत ही आसान सी रेसिपी है। अगर आप मेरी चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए अब हम bundi ka raita बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने बूंदी का रायते के लिए एक कटोरी दही में एक कटोरी पानी मिला के अच्छे से फेंट लिया है। इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। वन फोर्थ कप हमको बूंदी लेनी है, जो तीखी वाली बूंदी ली है। फ्रेश धनिया बारीक काट के रखा है। एक टीस्पून चीनी ले लेना है और एक टीस्पून jeera powder ले लेंगे और वन फोर्थ टीस्पून हमको पुदीना लेना है। पुदीना पाउडर है, ये पुदीना को मैंने सुखा के पाउडर बना लिया है। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर लेंगे और स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे। तो सबसे पहले हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे दही में, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और jeera powder डाल देंगे और pudina powder डाल देंगे और चीनी डाल देंगे। तो अभी सारे मसाले डाल दिए, हम दही में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मसाले को। तो मसाले अच्छे से मिक्स हो गए। अभी हम बूंदी डाल देंगे। थोड़ी सी बूंदी हम बचा के रखेंगे जो लास्ट में हम गार्निश करेंगे। तो बूंदी को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बूंदी अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अभी हम थोड़े से धनिया डाल देंगे। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी सब मसाले और बूंदी अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अभी हम इसको ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख देंगे। हम पंद्रह मिनट के लिए ठंडा करने के लिए रखेंगे। उसके बाद हम सर्विंग के लिए निकालेंगे। तो अभी पंद्रह मिनट हो गए हैं, रायता हमारा एकदम अच्छे से ठंडा हो गया है। इसको ठंडा ही सर्व करना है। तो अभी हम इस बाउल में सर्विंग के लिए निकाल लेते हैं। जब भी हम रायता बना रहे हैं, दही ज़्यादा खट्टा होना नहीं चाहिए। ताज़ा दही लेना है जिससे रायता बहुत ही अच्छा बनेगा। और आप इसे थोड़ा गाढ़ा बनाना चाहते हो तो आप पानी कम डाल के गाढ़ा भी बना सकते हो। तो अभी मैंने इस बाउल में निकाल लिया है, हम थोड़ा गार्निश कर लेंगे। तो थोड़ी सी हमने जो बूंदी बचा के रखी थी वो ऊपर से इस तरीके से डाल देंगे।
थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करेंगे और थोड़ा सा धनिया डाल देंगे ऊपर से। अंदर तो डाला ही है, ऊपर थोड़ा सा डालना है इस तरीके से। तो अभी हमारा रायता बनके रेडी है, सर्विंग के लिए रेडी कर दिया है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आपने देखा है अभी। तो आप ये ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपका ये रायता कैसा बना। अगर आपको इसके बारे में कोई सुझाव या फिर कोई क्वेरी हो तो मुझे आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हो। Thank you for watching, keep cooking.